हाय फ्रेंड्स, तो इसके पिछले वीडियो में मैंने आप लोग को बताया था कि किस तरह से हम लोग हिंदी को संस्कृत में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि संस्कृत में हम लोग अनुवाद बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने दो चार बेसिक फैक्ट बताया था। सबसे पहले मैंने बताया था कि संस्कृत में अनुवाद बनाने के लिए हमको ज़रूरत पड़ेगी शब्द की। दूसरा चीज़ हम लोग को ज़रूरत पड़ेगी धातु। तीसरा हम लोग को ज़रूरत पड़ेगा वचन। चौथा पुरुष और पांचवा लकार। पिछले वीडियो में मैं यह पांचों चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से समझा चुका हूं। शब्द का यूज कैसे होता है, धातु का यूज हम लोग कहाँ पे करते हैं, वचन क्या होता है, पुरुष किसे कहते हैं और लकार कितने होते हैं। टोटल का टोटल यह पांचों का पांचों चीज मैंने फर्स्ट वीडियो में बता दिया था। अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो बैक में जाकर के इस वीडियो को देख सकते हैं, ताकि यह पांचों का पांचों बात आप लोग को समझ में आ जाए। तो आज हम लोग जो लकार देख, देखे थे, पांचों का पांचों लकार, उसी लकार को हम लोग बारी बारी से पांचों लकार को देखेंगे। तो आज का हम लोग का सबसे पहला लकार है लट् लकार, यानी कि वर्तमान काल। इसी तरह से हम लोग पांचों लकार को बारी बारी से देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि मैंने जो शब्द बताया था, शब्द जिसका प्रयोग क्या चीज के रूप में होता है, कर्ता के रूप में होता है, यानी कि सब्जेक्ट के रूप में होता है। तो इसको हम लोग सबसे पहले अरेंज करना सीखते हैं कि हम लोग इसको अरेंज कैसे करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने बताया था कि संस्कृत में वचन कितने होते हैं, तो संस्कृत में वचन तीन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। जैसा कि देखिए लिखा गया है संस्कृत में वचन कितने, तो संस्कृत में वचन टोटल तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। पुरुष के बारे में भी मैंने बताया था कि पुरुष कितने होते हैं, तो पुरुष भी तीन होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। अब मैंने जो दस शब्द बताया था, उस शब्दों को मैंने इस सूत्र पे यानी कि वचन और पुरुष के अनुसार उसको मैंने अरेंज कर दिया है। जैसे कि देखिए क्या हो रहा है, एक प्रथम पुरुष एक वचन में सह, तो, ते, त्वम, युवाम, यूयम, अहम, आवाम, वयम, यह नौ मेरा मूल रूप होता है और शब्द होता है। इसी को हम लोग अरेंज किए हैं क्या चीज के रूप में, तो इसी को हम लोग अरेंज किए हैं वचन और पुरुष के रूप में। ऐसे मैं बता दिया था कि सह का मतलब वह होता है, सा का मतलब भी वह होता है, लेकिन एक स्त्री के लिए होता है, दूसरा पुरुष के लिए होता है। तो का मतलब वही दोनों। इस तरह से मैं शब्द का दस गो लिस्ट बनाया था और दस गो वर्ड दिया था, और दसों को दस में नौ जो था, दो तो मेरा एक, एक दो तो मेरा एक कॉमन था, एक क्या था, कि एक जो था सह पुरुष के लिए और सा स्त्री के लिए। तो हम लोग उस नौ वर्ड को, नौ जो शब्द था उसको मैंने वचन और पुरुष के रूप में सजा दिया है, ताकि इसी के अनुसार ऊपर वाला रूप के अनुसार ही हम लोग का पांचों का पांचों लाकर उस पर आराम से एडजस्ट हो जाएगा। जैसे कि सह, तौ, ते, त्वम, युवाम, यूयम, अहम, आवाम, वयम। अब देखिए इसका क्या होता है, सह का मतलब वह, तौ का मतलब वे दोनों, ते का मतलब वे लोग या वे सब। फिर नीचे हम लोग आते हैं मध्यम पुरुष में, त्वम का मतलब तुम, युवाम का मतलब तुम दोनों, और यूयम का मतलब तुम लोग या तुम सब। फिर हम लोग देखते हैं उत्तम पुरुष में, अहम का मतलब मैं, आवाम का मतलब हम दोनों, और वयम का मतलब हम लोग या हम सब। तो यह शब्द को मैंने वचन और पुरुष के अनुसार सजा लिया। अब हम लोग देखते हैं लट लकार, जिसको हम लोग कहते हैं वर्तमान काल। लकार की संख्या मैंने बताया था दस होते हैं, लेकिन हम लोग को पढ़ना कितना है, तो ट्वेल्थ तक हम लोग को मात्र पांच लकार पढ़ना है। जिसमें पहला लकार आज हम लोग देखेंगे लट लकार। लट लकार इसका पहचान क्या होता है, तो लास्ट में बताया था या तो है रहेगा, नहीं तो हो रहेगा, नहीं तो हूँ रहेगा। यह सब इसका क्या है, पहचान है। तो हम लोग देखते हैं लट लकार। लट लकार का सूत्र क्या होता है, ती, त, अंति, सी, थ, थ, आमी, आवा, आमा। टोटल यह नौ सूत्र है। इसी सूत्र पे मेरा जितना भी है वाला वाक्य रहेगा, सब का सब संस्कृत मेरा इसी नौ सूत्र पे बन जाएगा। एक बार फिर से देखिएगा इसको याद कैसे करेंगे, ती, त, अंति, सी, थ, थ, आमी, आवा, आमा। अब देखिए इसको हम लोग अरेंज करके बताते हैं, बिल्कुल एकदम सिंपल है। चलिए इसको हम लोग अरेंज करते हैं, क्योंकि आज हम लोग देखेंगे किस लकार को, तो लट लकार को। ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा अच्छी तरह से, ताकि आज मैं जो सारी बात बताऊं वह सारा का सारा बात आप लोग को समझ में आ जाए। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं, जैसे कि रहेगा कि वह खेलता है, वह क्या करता है, खेलता है। देखिए लास्ट में क्या लग गया, है, लास्ट मेरा है, तो पहचान बता है कि लास्ट में अगर है हो गया हो, हो हो गया या हूँ हो गया, तो किस लकार का प्रयोग करेंगे, लट लकार का प्रयोग करेंगे। अब देखिए इसमें लास्ट में मेरा है, है तो किस लकार का प्रयोग करेंगे, लट लकार का प्रयोग करेंगे। अब देखिए वह का क्या होता है संस्कृत, तो पिछला वीडियो में मैंने बताया था कि वह का क्या होता है, सह, और खेलना यानी कि यह क्रिया है। खेलना क्या है, क्रिया यानी कि धातु है, धातु भी मैंने बता मैं, मैं बता चुका हूं।
तो खेलना क्या हो जाता है? क्रीड। खेलना क्या हो जाएगा? क्रीड। अब देखिए, जैसे कि हम लोग इंग्लिश बनाते हैं तो देखते क्या है कि जिस जैसा सब्जेक्ट वैसा वर्ब। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर रहेगा तो वर्ब भी सिंगुलर होगा, अगर सब्जेक्ट प्लुरल रहेगा तो वर्ब भी प्लुरल होगा। सेम टू सेम वही कंडीशन हम लोग का संस्कृत में चलता है। यदि कर्ता, अब देखिए इसका यह क्या हो गया, यह ऊपर वाला यह मेरा सब्जेक्ट हो गया, यह मेरा क्या हो गया, वर्ब हो गया, यानी कि यह मेरा कर्ता हो गया, यानी कि शब्द हो गया, और यह मेरा वर्ब मतलब क्रिया हो गया, यानी कि संस्कृत में इसको क्या बोलते हैं, धातु बोलते हैं। तो बोल रहे थे क्या कि जैसा कर्ता वैसा क्रिया, यह इंग्लिश में भी फॉलो करता है, उसी तरह से संस्कृत में भी जैसा कर्ता वैसा क्रिया। अब देखिए क्या बोला है, वह, वह बोला ना, तो वह के लिए मैंने क्या लिखा, सह। देखिए वह के लिए मैंने क्या लिखा, सह। अब देखिए खेलना क्या होता है, तो खेलना का क्रीड होता है, मैं बता चुका हूं कि खेलना क्या होता है, क्रीड होता है। अब हम लोग को देखना क्या है कि यह जो हम लोग वह लिखे वह किस वचन और पुरुष में है। तो देखिएगा पुरुष कौन सा है, प्रथम पुरुष, वचन क्या है, एक वचन। तो यदि सब्जेक्ट यदि प्रथम पुरुष एक वचन में होगी तो उसका वर्ब यानी कि धातु भी प्रथम पुरुष एक वचन में होगा। अब देखिए ऊपर क्या है, प्रथम पुरुष एक वचन, तो यहां भी क्या हो जाएगा, प्रथम पुरुष एक वचन। क्या है फ्रेंड्स, ती। इस ती को उठा करके हम क्या करेंगे, इसमें क्या करेंगे, जोड़ देंगे। हो गया संस्कृत सह क्रीडति। नहीं समझ में आया, मैं दूसरा एग्जाम्पल लेकर फिर से देखता हूं। अब देखिए दूसरा, दूसरा मैंने लिखा कि वे दोनों, वे दोनों खेलते हैं। वे दोनों क्या करते हैं, तो वे दोनों खेलते हैं। अब इसको हम लोग संस्कृत कैसे करेंगे, अब देखिए लास्ट में इसमें भी है, तो जिसके अंत में है रहेगा हम लोग किस लकार का प्रयोग करेंगे, लट् लकार का। पहचानने का सबसे सिंपल तरीका, लास्ट में अगर है लग गया तो हम लोग किस लकार का प्रयोग करेंगे, तो हम लोग जब भी प्रयोग करेंगे तो लट् लकार का ही प्रयोग करेंगे। अब देखिए वे दोनों, तो वे दोनों फ्रेंड्स देखिए कहाँ पे है, यहाँ पे वे दोनों है। वे दोनों का संस्कृत क्या हो जाता है, तो लिख दिया हम लोग इसका तो हो गया। अब खेलना का, खेलना का वही बात क्या हो जाएगा हम लोग का, खेलना का क्रीड़ा हो जाएगा। अब देखिए यहाँ सिस्टम मेरा क्या कहा है कि जिस वचन और पुरुष में मेरा कर्ता होगा यानी सब्जेक्ट होगा, उसी वचन और पुरुष में मेरा क्या हो जाएगा, क्रिया हो जाएगा। तो देखिए वे दोनों है ना, वे दोनों, यही ना मैंने बताया, वे दोनों। अब देखिए वे दोनों क्या है, प्रथम पुरुष, ध्यान दीजिएगा प्रथम पुरुष का द्विवचन है वे दोनों, प्रथम पुरुष का द्विवचन। जैसे कि वे दोनों क्या है, वे दोनों प्रथम पुरुष द्विवचन, तो क्रिया भी क्या हो जाएगी, प्रथम पुरुष द्विवचन, यानी जैसन कर्ता वैसा क्रिया। तो देखिए प्रथम पुरुष मेरा यहाँ हो गया, इसका द्विवचन क्या हो गया, ये हो गया, क्या है, त। तो इस त को उठा करके हम लोग इसमें क्या करेंगे, जोड़ देंगे, हो गया तो क्रीडता।
कितना सिंपल है। उसी तरह से हम लोग अगर इसका अगला एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि रहेगा कि तुम पढ़ते हो, तुम क्या करते हो? पढ़ते हो। अब देखिए तुम का संस्कृत क्या होता है, तो तुम का संस्कृत देख लीजिए, ऊपर देखिए यहाँ तुम का मैंने क्या लिखा? त्वम, लिख दीजिए त्वम। और पढ़ना का क्या होता है, तो पढ़ना का हो जाएगा पठा, पठा मतलब पढ़ना। अब देखेंगे हम लोग तुम है यहाँ पे, मेरा सब्जेक्ट क्या है? तुम। तो सब्जेक्ट देखिए तुम यहाँ पे यानी कि मध्यम पुरुष एक वचन, मध्यम पुरुष एक वचन, तो कर्ता मेरा क्या हो गया, सब्जेक्ट मेरा क्या हो गया, मध्यम पुरुष एक वचन, तो क्रिया भी मेरा क्या हो जाएगा, तो मध्यम पुरुष एक वचन। अब देखिए मध्यम पुरुष और एक वचन, यही ना, जैसा कर्ता वैसा क्रिया, तो मध्यम पुरुष एक वचन क्या है, सी। तो इस सी को उठा करके हम लोग इसमें क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे, क्या हो जाएगा, त्वम पठ सी। उसी तरह से हम लोग एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, चौथा एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, जैसे कि रहेगा कि मान लेते हैं कि तुम दोनों, तुम दोनों लिखते हो, तुम दोनों क्या करते हो, लिखते हो। अब देखिए तुम दोनों का संस्कृत क्या हो जाएगा, तो ऊपर से देख लेंगे तुम दोनों का, देखिए युवाम, तुम दोनों का मैंने संस्कृत क्या लिखा, युवाम, लिख दिया हम लोग तुम दोनों का युवाम। अब लिखना का क्या होता है, तो लिखना का संस्कृत होता है लिखा, मैंने बता दिया पिछला पिछला वीडियो में, लिखना है क्या हो जाएगा, लिखा। अब देखिए तुम दोनों मध्यम पुरुष द्विवचन, यही ना है तुम दोनों, तो कर्ता मेरा क्या हो गया, मध्यम पुरुष द्विवचन, तो क्रिया भी मेरा क्या हो जाएगा, मध्यम पुरुष द्विवचन। देखिए क्या है, थ, इस थ को उठा करके हम लोग इसमें क्या करेंगे, जोड़ देंगे, क्या हो जाएगा, युवाम लिखथ, युवाम लिखथ। ध्यान सिर्फ यही रखना है कि जैसा कर्ता जिस वचन और जिस पुरुष में कर्ता होगा उसी वचन और उसी पुरुष में क्या होगी, क्रिया होगी, यानी कि लकार में इस नौ सूत्र का प्रयोग करेंगे। तो फ्रेंड्स ये एग्जाम्पल नोट कर लीजिए, मैं इसका और सारा एग्जाम्पल आप लोग को बता देता हूं। तो चलिए और कुछ एग्जाम्पल को हम लोग देखते हैं। अगर रहेगा कि मैं, पहले मैं को छोड़िए, पहले सिंपल लेके चलते हैं। अगर रहेगा कि वह किताब पढ़ता है। अब देखिए बीच में मैंने एक क्या दिया, तो बीच में मैंने एक ऑब्जेक्ट दिया। अभी तक मैंने जो ऊपर चार सेंटेंस एग्जाम्पल में दिया था उसमें केवल कर्ता और क्रिया था, जबकि इसमें क्या कर्ता भी है, क्रिया भी है और कर्म भी है। तो हम लोग इसका इंग्लिश बनाते हैं तो क्या करते हैं, तो इंग्लिश बनाने के लिए सिंपल फंडा है, पहले हम लोग सब्जेक्ट का यूज करते हैं, पहले सब्जेक्ट का यूज करते हैं, उसके बाद वर्ब का यूज करते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं। यही तो तरीका होता है इंग्लिश बनाने का इसका। लेकिन संस्कृत में ऐसा कोई झंझट नहीं है। एकदम माइंड से इस बात को निकाल दीजिए कि पहले हम लोग किसको अरेंज करें। जैसे कि इंग्लिश का रूल है कि सब्जेक्ट के तुरंत बाद हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, वर्ब का प्रयोग करेंगे। जबकि यहाँ देखिए, यह सब्जेक्ट के बाद तुरंत वर्ब है नहीं है। इंग्लिश इसको हम लोग करेंगे तो सब्जेक्ट के बाद वर्ब है नहीं, सब्जेक्ट है, बीच में एक ऑब्जेक्ट है और उसके बाद मेरा क्या है, वर्ब है। जबकि यहाँ पे क्या बोलता है कि सब्जेक्ट के तुरंत बाद किसका प्रयोग करेंगे, वर्ब का। तो इंग्लिश में तो इस सब सेंटेंस को, सेंटेंस के वर्ड को अरेंज करने के लिए इधर का उधर हम लोग करते हैं, लेकिन संस्कृत में फ्रेंड्स वैसा झंझट नहीं है। जो जैसे है उसको सेम टू सेम वैसे लिख दीजिए, कोई झंझट नहीं है इधर का उधर, उधर का इधर करने का। देखिए एकदम सिंपल बनेगा। अब हम लोग को क्या कहता है, जैसे जैसे वैसे वैसे लिख दीजिए। वह, वह के लिए मैंने क्या बताया, स। देख लीजिए ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ, वह का क्या लिखा हुआ है, स। अब देखिए किताब, किताब का संस्कृत होता है पुस्तकम। किताब का संस्कृत क्या हो जाता है, पुस्तकम। और पढ़ना क्या हो जाता है, पठ। पढ़ना का क्या हो जाता है, पठ। देखिए वह का स, किताब का पुस्तकम, पढ़ना का पठ। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट मेरा क्या हो गया, वह। तो वह क्या है, प्रथम पुरुष एक वचन, यही ना, ध्यान से देखिएगा, प्रथम पुरुष एक वचन। तो मेरा सब्जेक्ट हो गया क्या, प्रथम पुरुष एक वचन। तो वर्ब भी क्या हो जाएगा, प्रथम पुरुष एक वचन। तो प्रथम पुरुष एक वचन क्या है, ती। इसी ती को उठा कर क्या करेंगे, यहां आकर के जोड़ देंगे, हो गया स पुस्तकम पठति। बिल्कुल सिंपल है, जो जैसे है। देखिए मैंने इसको संस्कृत बनाते समय किसी शब्द को इधर से उधर नहीं किया, जो जैसे है सेम टू सेम उसके नीचे मैं उतार दिया। और यह जो मैंने नौ सूत्र लिखा था, तीता अंति सीता था आमी आवा आमा, तो यह नौ सूत्र को मैं हमेशा क्रिया के लास्ट में जोड़ूंगा, बीच में कहीं नहीं जोड़ना है। कहाँ जोड़ना है, क्रिया के लास्ट में। एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, जैसे कि रहेगा कि मैं घर जाता हूं, मैं घर जाता हूं, तो मैं का देखिए, मैं यही ना है, मैं, मैं का क्या है संस्कृत, अहम। लिख देते हैं हम लोग इसको अहम।
मैं का क्या हो जाएगा? अहम। अब देखिए घर, घर का क्या हो जाता है? तो घर को संस्कृत में हम लोग बोलते हैं गृहम। गृहम मतलब क्या हो जाता है? घर हो जाता है। जाना क्या होता है? तो मैंने पिछले वीडियो में बता दिया था कि जाना का क्या हो जाता है, गच्छ मतलब होता है जाना। अब देखिए यहाँ पे मैं है ना, सब्जेक्ट क्या है? मैं। देखिए मैं यानी उत्तम पुरुष एक वचन, सब्जेक्ट मेरा क्या कर रहा है? उत्तम पुरुष एक वचन, तो क्रिया भी मेरा क्या हो जाएगा? उत्तम पुरुष एक वचन। तो उत्तम पुरुष और एक वचन क्या है? आमी। क्या है? आमी। अब देखिए गच्छ बोल के देखेंगे तो लास्ट में मेरा आ जाएगा क्या? अ। गच्छ बोल के देखिए, गच्छ, गच्छ प्लस अ, लास्ट में क्या आ रहा है? अ आ रहा है। अब हमको यहाँ पे ऐड क्या करना है? आ। यहाँ पे ऐड क्या करना है? आमी। तो हम लोग लिखिए गच्छ, इसके लास्ट में अ है तो आ हमको लिखना है, तो एगो आकार दे देंगे तो आ हो गया। क्यों? क्योंकि इसमें अ क्या है? छुपा हुआ है। मेरा आ का काम खत्म, बच गया क्या? मी, यानी कि मी क्या हो जाएगा? वयम, सॉरी, अहम गृहम गच्छामि, अहम गृहम गच्छामि। देखिए जैसे हम लोग वैसे सेम टू सेम लिख दिए, कुछ चेंज नहीं करना है कि इधर के शब्द को इधर करो, इधर के शब्द को इधर करो, ऐसा संस्कृत में कुछ अरेंज करने जैसा नहीं होता है। अब कुछ और एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, एक दो। इसका जिस तरह से एग्जाम्पल पूछता है, टोटल का टोटल एग्जाम्पल को हम लोग क्या कर लेते हैं, सॉल्यूशन करके देख लेते हैं कि आखिर उसका बनेगा तो कैसे बनेगा। अब जैसे कि देखिए, जैसे रहेगा कि हम दोनों, हम दोनों स्कूल जाते हैं, हम दोनों स्कूल जाते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, हम दोनों का क्या हो जाता है, देख लीजिए, हम दोनों का क्या है, हम दोनों आवाम, लिख दिया हम दोनों का आवाम। अब स्कूल का फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, तो स्कूल का हो जाएगा विद्यालय। स्कूल का क्या हो जाएगा, विद्यालय, मतलब स्कूल। जाना का मैं ऊपर बता दिया हूं, जाना क्या हो जाएगा, गच्छ हो जाएगा। अब ध्यान देंगे, अब यह मेरा क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट, यह मेरा क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट, यह मेरा क्या हो जाएगा, वर्ब। तो सिस्टम क्या करता है, जैसा करता वैसा क्रिया, यानी कि जैसा सब्जेक्ट होगा वैसा क्या हो जाएगा, वर्ब हो जाएगा। तो सब्जेक्ट है क्या, वे दोनों, देख लीजिए, वे दो, सॉरी हम दोनों, तो हम दोनों, हम दोनों के लिए क्या है, आवाम, तो मैंने आवाम लिख दिया। उसके बाद स्कूल, स्कूल के लिए क्या है, तो स्कूल के लिए विद्यालय, जाना के लिए क्या हो जाता है, गच्छा। अब देखिए मेरा सब्जेक्ट क्या बोल रहा है कि उत्तम पुरुष, इसी में ना है मेरा सब्जेक्ट, उत्तम पुरुष द्विवचन। देखिए दोनों जहां भी लगे का मतलब ही हो जाता है द्विवचन। तो सब्जेक्ट मेरा बोल रहा है उत्तम पुरुष द्विवचन, तो मेरा क्रिया भी क्या हो जाएगा, वर्ब भी क्या हो जाएगा, उत्तम पुरुष द्विवचन क्या है, आव। अब देखिए पहले से इसमें अ है, सब सब्जेक्ट के अंत में अ रहते हैं, खास करके आकारांत के लिए। तो अ रहते हैं तो गच्छ, लास्ट में क्या रहा? अ, हमको क्या जोड़ना है? आ अ व, तो एगो आकार दे देंगे तो मेरा हो गया आ, आ का काम खत्म, बच गया क्या? व, तो यह लिख दिया हम लोग व, क्या हो जाएगा? आवाम विद्यालयम गच्छाव। एकदम सिंपल है। अब एक हम लोग नाम वाला देखते हैं, नाम वाला। अब नाम वाला कैसे देखेंगे? जैसे कि रहेगा कि मोहन, मोहन खाता है, मोहन क्या करता है? खाता है। अब देखिए मोहन का संस्कृत जो होता है, चूंकि पुल्लिंग है तो पुल्लिंग में हम लोग क्या लगा देंगे? विसर्ग लगा देंगे। मोहन क्या है? पुल्लिंग है। तो किसी नाम का संस्कृत भी क्या होता है? सेम टू सेम उसका नाम ही होता है। पुरुष अगर रहेगा, पुल्लिंग शब्द रहेगा तो हम लोग विसर्ग जोड़ देंगे, अगर स्त्रीलिंग शब्द रहेगा तो विसर्ग नहीं जुड़ेगा। जैसे कि हो गया सीता, सीता क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है, इसका संस्कृत लिखेंगे तो हम लोग इसमें विसर्ग नहीं लगाएंगे, जबकि मोहन है तो इसमें विसर्ग लगेगा। अब देखिए मोहना हो गया, खाना के लिए क्या हो जाएगा? तो खाना का संस्कृत हो जाता है खादा। अब समस्या फंस गई, चूंकि नाम है तो नाम है तो नाम जब आएगा तो नाम में हम लोग को किसी वचन और पुरुष में नहीं सोचना है, नाम हमेशा होगा प्रथम पुरुष में। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, नाम हमेशा क्या चीज में जाएगा? तो प्रथम पुरुष में ही वह नाम आएगा। अब हम लोग को देखना क्या है, यह दोनों में कभी सोचना ही नहीं है, चाहे वह आदमी का नाम हो, जानवर का नाम हो, प्लेस का नाम हो, नाम जब भी आएगा तो वह हमेशा प्रथम पुरुष में आएगा, मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष में धोखा से भी नहीं सोचना है। अब हम लोग को देखना है, क्योंकि नाम जैसे ही आ गया, माइंड में एडजस्ट हो गया, कौन पुरुष? प्रथम पुरुष। अब देखना है कि नाम क्या गो है, तो मोहन कितने हैं? मोहन एक है। मोहन क्या है? एक है। तो एक के लिए कौन वचन? एक वचन के दुई वचन के बहुवचन। तो एक है तो एक के लिए एक वचन, तो एक वचन में मेरा क्या है? ती। क्या हो जाएगा? मोहना खादति। सिंपल। जैसे ही नाम आता है सब्जेक्ट के रूप में तो हम लोग नाम आएगा तो किस पुरुष में सोचेंगे? तो हम लोग सब्जेक्ट को हमेशा नाम रहेगा तो प्रथम पुरुष में सोचेंगे। अब देखेंगे क्या कि नाम कितने हैं, तो नाम क्या है? मोहन क्या है? एक है, तो प्रथम पुरुष का एक वचन। इसी में अगर दो नाम होता, नाम कितने होते? दो। अब देखिए उसको भी हम लोग देख लेते हैं, दो नाम वाला को भी, ताकि किसी टाइप का भी कोई कंफ्यूजन न रहे। अब सिंपल में जैसे रहेगा कि मोहन और सोहन, मोहन और सोहन बाजार जाते हैं, मोहन और सोहन बाजार जाते हैं। अब देखिए मोहना नाम है यह, तो मोहन के लिख दिए हम लोग मोहना। अब क्या है? सोहन, तो सोहन के लिख दिए हम लोग सोहना। अब चलिए एक बात इसमें और समझना, इसको अगर इंग्लिश में लिखना रहता तो हम लोग क्या लिखते?
हम लोग इंग्लिश में क्या लिखते हैं? मोहन एंड सोहन। हिंदी में रहता तो क्या लिखते? मोहन और सोहन। जबकि संस्कृत में ऐसा नहीं होता है। संस्कृत में दोनों नाम को लिख देंगे और का क्या हो जाता है? च। तो च ध्यान रहे कि दोनों के बीच में च नहीं देना है, दोनों नाम लिख लेंगे, लास्ट में लिख देंगे क्या? च। अगर चार गो पांच गो नाम है तो चारों गो पांच गो नाम एक लाइन से लिख देंगे और लास्ट में क्या लिख देंगे? च। च का मतलब क्या होता है? और। देखिए बाजार, बाजार का क्या हो जाता है? हाटम। बाजार का क्या हो जाएगा? हाटम। फिर है जाना, जाना के लिए क्या हो जाता है? गच्छ। जाना के लिए क्या हो जाता है? गच्छ। अब देखिएगा नाम कितने हैं? मोहन और सोहन। नाम कितने हैं? दो। नाम कितने? दो। अब देखिए नाम रहेगा तो नाम मैंने किस पुरुष में सोचने के लिए बताया है? प्रथम पुरुष। जैसे ही ट्रांसलेशन बनाते समय, अनुवाद बनाते समय, संस्कृत में अनुवाद बनाते समय नाम जैसे ही हमारे माइंड में आएगा, जैसे ही हम नाम के बारे में सोचेंगे तो दिमाग में एक ही बात पे जोर आएगा, क्या? प्रथम पुरुष। नाम किसी का भी नाम रहे प्रथम पुरुष। तो सबसे पहली बात तो मेरे सामने निकल के आ गई कौन पुरुष? प्रथम पुरुष। अब देखना हम लोग को यह है कि नाम कितने हैं, तो मोहन और सोहन, नाम कितने? दो। तो प्रथम पुरुष का क्या वचन? द्विवचन। प्रथम पुरुष का द्विवचन। नाम कितना है? दो, तो प्रथम पुरुष का द्विवचन। देखिए तो क्या जुटा हुआ, त। ये त को उठा करके हम लोग लास्ट में क्या करेंगे? जोड़ देंगे, हो जाएगा मोहना सोहना च हाटम गच्छत। मोहना सोहना च हाटम गच्छत, यानी नाम कितने हो गए? दो। तो हम लोग नाम तो प्रथम पुरुष, कितने नाम? तो दो, तो प्रथम पुरुष का द्विवचन, तो हो गया मेरा क्या? गच्छत। अभी तक हम लोग जितने भी वाक्य देखे सब में क्रिया था। क्रिया मतलब सब में कुछ ना कुछ क्या हो रहा था? काम हो रहा था। तो अब हम लोग देखते हैं कि एगो बिना काम वाला हम लोग देखते हैं, जैसे कि वह लड़का है, वह लड़का है। अब देखिए वह लड़का है लेकिन लड़का कोई काम नहीं कर रहा है। लड़का तो है लेकिन लड़का कोई काम कर रहा है नहीं कर रहा है, तो इसमें क्रिया है ही नहीं। जब क्रिया नहीं रहेगा तो हम लोग लकार का प्रयोग नहीं करेंगे। ध्यान देना है, अगर क्रिया रहेगा तभी इस लकार के नौवो चिन्ह का प्रयोग होगा, अगर क्रिया नहीं रहेगा तो इस लकार का प्रयोग, नौवो चिन्ह का प्रयोग नहीं होगा। अब देखिए वह, वह के लिए क्या हो जाएगा? सह। लड़का के लिए क्या हो जाएगा? बालका। लड़का के लिए क्या हो जाएगा? बालका। चूंकि है है और कोई काम नहीं है, तो कोई काम अगर नहीं रहेगा, अगर क्रिया नहीं रहेगी, अगर धातु नहीं रहेगी, तो हम लोग को इस नौवो सूत्र का प्रयोग हम लोग को नहीं करना है। है के लिए क्या जोड़ देना लास्ट में? अस्ति। हो जाएगा सह बालक अस्ति।
तो फ्रेंड्स, विश्वास करता हूं कि यह लट् लकार आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और हो सके तो आप लोग इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि और फ्रेंड्स तक और स्टूडेंट्स तक यह वीडियो आसानी से पहुंच जाए। तो हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जो अगले लकार के साथ, जो हम लोग का लकार क्या होगा, लंग लकार। अगर इसमें कुछ बातें नहीं समझ में आई होगी तो आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में हमको बताएंगे, मैं फिर से इस वीडियो को एक बार अच्छी तरह से समझा के बता दूंगा। तो फिर हम लोग फ्रेंड्स हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, जो हम लोग का नेक्स्ट लकार होगा लंग लकार। आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। ध्यान दीजिएगा, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर भी कर दे, और कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि व्यूज तो देखते तो साफी सभी लोग हैं, लगभग 20-25 लोग देखते हैं, लेकिन लाइक नहीं करते हैं। तो प्लीज़ आप लोग लाइक भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। पढ़ते रहिए, समझते रहिए।